डॉलर इंडेक्स का क्या हाल है और वहाँ पर रुपए की क्या कहानी बन रही है डॉलर इंडेक्स का की प्रेशर है आप देखिए हर बार हम अपने लेविल्स को थोड़ा ट्वीक करते हैं लेकिन किसी की तरह से जो 106 प्लस माइनस वन पॉइंट जो रेंज हमने रखा हुआ है वह अभी भी ब्रेक नहीं हुआ है तो डॉलर सॉपनी मेरे हिसाब से रहनी चाहिए हो सकता है कि काफी लंबे समय ते कि हैं 100-105-6 यह सब रेंज में ट्रावल करता रहे लेकिन मुझे लग रहे कि कि मारा डॉलर टॉप्ट आउट है मुस्ली डॉलर टॉप्ट आउट है सम फाइंडे इसका ब्रेक डाउन होगा तो ज्यादा स्ट्रॉंग डॉलर तो अब नहीं लगता है मतलब दो डिजिट के अंदर ये डॉलर ने इस वापस आता हो देख रहा है क्या कुछ समयने पाइनली आना चाहिए लेकिन साइकलोजिकली जिस तरह से हंडेट पे रुका हुआ है वो खत्म होना होगा अगर वो हुआ तो दो मतलब 96 97 के तरह भी चला जाए डॉलर एंगे लेकिन पहले जरह हंडेट चूट है और उसका असर हमारे रुपय पर क्या होगा रुपया जो है इस समय तो ठीक्ठा की लग रहा है वह हम लोग महीनों से बात कर रहे हैं 83 का लेवल उपर शथ बनी हुई है और नीचे अब यह एक बार फिर से दिख रहा है कि 200 अभूए अबरेज के नीचे आया है तो यहां यहां ही बन रही है क्या यूज डी आयनर शर्टेनली बन दो गया है 83 का टॉप जैसे हमारा बन गया है यूस डालर का टॉप लेकिन फिलहाल मुझे देखके साही लगता है कि 83 के आसपास ट्रैवल तो होगा यूस डी आयनर का अब नीचे कितना जाएगा वो ठोड़ा समाम पर अनला यह है उसको एनलाइज करना ही का मैक्सिमुम इसको लेकिन ब्रेक्डाउन के स्थिति बंती होई देख रही है क्या है 200 डे मुविंग एवरेज को छोड़ चुका है नहीं होगा 200 डे मुविंग शूट गिया है लेकिन ब्रेक्डाउं के लिए इसको क्लिए एटीन तो ब्रेक्डाउन होगा बिकाज डिस्तेंस बहुत ज्यादा नहीं है 200 यह तो जबता है इसका ट्रैवल यहां भी चलता रहे और 200 यह प्लाटन होगा तो मुस्टली 81.5 रखे उसके नीचे ज्यादा चांसे रहेंगे इसके बूलपों में फॉल इसका 81 के नीचे है मतलब पॉ इसके नीचे ही है जो कि अच्छा खासा राइस में लेगा उसके पर ज्यादा रुपी अप्रिशेशन बिलकुल तो यह मोटे तोर पे कहानियां जो हमें अलग-अलग एकनोमिक फैक्टर्स इन पर ध्यान देना होता है